कुछ ऐसा फील नहीं हो रहा जैसे हम किसी छुट्टियाँ बताने वाली डेस्टिनेशन पे हो। यार Location ही कुछ ऐसी है, बिल्कुल चंडीगढ़ के पास है। और वैसे हम आपको आज ये घर दिखाने लाए हैं। ये Location कुछ ऐसी है कि आपको वीडियो के बीच में भी ना पंछियों के चहचहाट आपको बिल्कुल पूरी नज़र आएगी, सुनाई देगी अच्छे से। एक अच्छा माहौल है, बिल्कुल ऑक्सीजन से पूरा भरा हुआ अच्छा माहौल है यहाँ पर। और दिन भी आज का बहुत शानदार है। तो आज हम यहाँ पर बेहद शानदार घर देखने जा रहे हैं। दोस्तों यूजली हमारे ना एक तमन्ना होती है कि हमारा घर एक ऐसी Location पे हो जहाँ पर सिटी भी पास में हो, हर फैसिलिटीज़ पास में हो और ग्रीन एरिया जो है ना वो आसपास हमारे हर जगह हमें मिलना चाहिए। तो दोस्तों घर भी हमारे कुछ ऐसे रहेंगे, बिल्कुल चंडीगढ़ के पास रहेगी हमारी डेस्टिनेशन आज की और बिल्कुल हरी भरी डेस्टिनेशन रहेगी। स्कूल कॉलेजेस बिल्कुल आसपास आपको मिल जाएंगे, मार्केट्स आपको आसपास मिल जाएंगी यहाँ पर। और ठीक इसी Location पे हम आपको प्लॉटिंग भी दे देंगे, फ्लैट्स भी दे देंगे, हाउसेस भी दे देंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपको दिखाने जा रहे हैं ढाई सौ गज के अंदर जो आपके विला FLOORS हैं। तो FLOORS हम आपको पूरे दिखाएंगे शुरू से एंड तक, पूरी वीडियो का मज़ा लीजिए। चलते हैं सीधा फ्लोर के घर के पास। स्टील पार्किंग के साथ आपको स्पेनिश लुक में आपको घर यहाँ पर मिलने वाले हैं, जहाँ पर दो गाड़ियों की आपकी पार्किंग रहेगी। दोस्तों ये हमारा कॉरिडोर जहाँ पर लेफ्ट और राइट दो ही घर हम यहाँ पर मिलने वाले हैं और लिफ्ट्स आपको बीच में मिलेंगे दोनों के। और घर जो हमारा यहाँ पर रहने वाला 233 गज, जिसे हम स्क्वायर फीट में कह सकते हैं दो हज़ार सतानवे स्क्वायर फीट के आसपास एरिया इसका बन जाता है। और जो कवर्ड एरिया हमारे घर का रहेगा यहाँ पर साढ़े पंद्रह सौ रहेगा। तो स्पेस काफ़ी अच्छी है, बहुत अच्छे तरीके से मैनेज इसको किया गया। तो बढ़ते हैं घर की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले हमारा मेन एंट्रेंस डोर रहेगा जो कि आठ फीट की हाइट रहेगी। शानदार डोर है आपके घर का मेन एंट्रेंस जो रहेगी। और एंटर करते हैं हम यहाँ से अंदर की तरफ। और सीधा हम पहुंचते हैं अपने ड्राइंग एरिया के अंदर, जो कि आपको 15 फीट का मिल जाता है। 15 फीट काफ़ी अच्छा साइज़ होता है आपके ड्राइंग एरिया के लिए, 15 बाय 13, क्योंकि यहाँ पर ड्राइंग और डाइनिंग दोनों अलग अलग रहने वाले हैं। तो 15 फीट सिर्फ अगर हमारे ड्राइंग एरिया के लिए मिलती है तो आप देख सकते हैं थ्री सीट्स आपकी यहाँ पर लगी हैं, उसके अलावा दो सीट्स हमने अलग से रखी हैं और सेटी आपको सामने की नज़र आ जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पर सेवन सीटर लगाना चाहते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से लग जाएगा, बहुत ही स्पेशियस। और अगर हमारे पास नाइन सीटर का भी आइडिया तो वो भी यहाँ पर लग सकता है। तो वैसे मैं बता दूँ आपको, हमारे पास जो ठीक इस तरफ जो आपकी विंडो रहेगी, जहाँ पर तक आपको कर्टन्स यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, पूरी वॉल जो आपकी विंडोज़ की रहेगी ताकि लाइट जो है पूरे घर के अंदर यहाँ पर आती रहे। एक अच्छा लाइट और वेंटिलेशन वाला जो मज़ा होता है इस स्पेस स्पेस पे आपको पूरा मिलना चाहिए अपने घर के अंदर, क्योंकि जैसा हमने शुरू में देखा था एक बिल्कुल छुट्टियाँ बताने वाली डेस्टिनेशन है, तो वो माहौल जो आपको यहाँ पर पूरा मिलता है। और ये दरवाज़ा जो कि हमें बाहर की तरफ ले जाता है हमारी बालकनी में, जो कि अराउंड 26 फीट लंबी बालकनी आपको यहाँ पर मिल जाती है। माफ़ी चाहूँगा, 20 फीट की यह बालकनी रहेगी आपकी 20 बाई 4 की। तो काफ़ी अच्छी स्पेस है, इजीली अगर आप यहाँ पर चेयर लगा कर बैठते हैं तो एक अलग ही मज़ा यहाँ पर आता है। और स्पेनिश लुक है तो आप देखिए आपकी विंडो के ऊपर जो आपको फ्रेम मिलता है वो भी स्पेनिश डिज़ाइन के अंदर यहाँ पर आपको मिलता है। और प्लस उसके साथ जो आप टेक्सचर आप देखेंगे यहाँ पर पेंटिंग के बीच में, वो बिल्कुल आपको अलग यहाँ पर नज़र आने वाला है। तो वापस बढ़ते हैं हम अंदर की तरफ। और दोस्तों पूरे घर के अंदर फॉल सीलिंग डिज़ाइन आपको एज इट इज़ मिलने वाला है कंसील लैंप्स के साथ, तो आपको लाइट्स के बारे में कोई सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे हम थोड़ा सा आगे आते हैं तो हमारे पास यहाँ पर एक काफ़ी शानदार सा एरिया हमें यहाँ पर मिल जाएगा, जिसे हम डाइनिंग एरिया कम लॉबी भी हम कह सकते हैं, क्योंकि स्पेस जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छी है। और इसको डिज़ाइन कुछ इस तरीके से किया गया है कि आप किसी भी रूम से आएंगे, यहाँ से वहाँ जा रहे हैं तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई चीज़ आपके रास्ते में कोई फंसेगी नहीं। क्योंकि यहाँ पर हमने डाइनिंग टेबल रखने के बाद यहाँ पर छोटा मोटा टेबल हमने रखे हुए हैं। और दूसरी तरफ भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा सामान यहाँ पर नज़र आएगा। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो स्पेस है वो वाकई शानदार है, ताकि सिर्फ ऐसा नहीं है कि दिखाने के लिए, ये एग्जैक्टली आपको जो प्रैक्टिकली है वो चीज़ आपको यहाँ पर नज़र आ रही है। तो प्रॉपर साढ़े चौदह बाई साढ़े चौदह एक अच्छी स्पेस होती है अगर मैं डाइनिंग एरिया के लिहाज से देखता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर हमने अगर सिक्स सीटर लगाया तो अगर आप एट सीटर भी यहाँ लगाना चाहते हैं तो कोई बिना किसी प्रॉब्लम के आप आराम से यहाँ लगा सकेंगे। एक शानदार ड्राइंग एरिया और डाइनिंग एरिया, और इसके साथ आपको जो वॉशरूम है वो यहाँ पर कॉमन मिल जाएगा, जो कि बहुत सारे हमारे दोस्तों की एक नीड होती है। ठीक यहाँ पर आपका वॉशरूम ऑलमोस्ट आपको पूरा वॉशरूम एज इट इज़ ही मिलने वाला है। जैसे अगर आप देखेंगे आपकी वैनिटी में आपका जो काउंटर है एग्जैक्टली आपको ऐसे ही मिलने वाला है। जैगुआर की फिटिंग्स आपको यहाँ मिलेंगी, वॉल माउंट आपको जो सीट्स है वो एग्जैक्टली यहाँ पर ऐसे ही मिलने वाली हैं। वॉल टाइल्स यहाँ पे बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल से मिलने वाली हैं आपको यहाँ पर।
और ड्राई और वेट कॉन्सेप्ट जो है यहाँ पर एग्जैक्टली बिल्कुल अलग रखा गया है, ताकि अगर आप इन केस सिर्फ खाना खाने के लिए आए हैं और हाँ हैंड वॉश करना चाहते हैं तो ऐसा ना हो कि आपके पैर बिल्कुल गीले हो जाए और वापस आपके डाइनिंग टेबल के आसपास पानी पड़ा हो या फुटप्रिंट्स आपके लगे हो। तो दोस्तों इसके बाद जो है आपका फर्स्ट गेस्ट बेडरूम आ जाता है। ठीक यहाँ से हमारा गेस्ट बेडरूम शुरू हो जाएगा और काफ़ी अच्छी स्पेस हमें मिल जाएगी इस बेडरूम के अंदर भी। एक अच्छा डिज़ाइन हमें सीलिंग पर मिलता है। उसके अलावा एक अच्छी चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाती है देखने के लिए। प्रॉपर आपका जो रहेगा तेरह बाई ग्यारह का एक बेडरूम साइज़ जो हमें यहाँ पर मिल जाता है। इजीली अगर हमने यहाँ पर अगर देख सकें तो आप छः बाई साढ़े छः का बेड यहाँ पर लगाया है। वार्डरोब आपकी जो है वॉल अंदर आ गई है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपकी जो स्पेस है वो पूरी आपकी है। और ठीक यहाँ पर भी आपको बड़ी सी बालकनी मिलती है। एग्जैक्टली ये सेम आपकी बालकनी रहेगी जो हमने पहले भी देखी थी। सेम आपकी कनेक्टिविटी दोनों तरफ से रहने वाली है। ओपन एरिया यहाँ पर काफ़ी अच्छे हैं ताकि फ्रेश एयर आपके घर के अंदर तक बिल्कुल पूरी प्रॉपर आए। और आपको यहाँ पर आने के बाद ना अपने आप फील होने लग जाएगा कि यहाँ पर साँसें वाकई बढ़ रही हैं। दोस्तों वॉशरूम जो रहेगा आपका कॉमन रहेगा, जो हम अभी बिल्कुल देख कर आए हैं। एग्जैक्टली सेम वॉशरूम आपका यहाँ से कनेक्टिविटी रहेगी। तो घर की बात यही होती है कि आपको यहाँ पर स्पेस जो है वो पूरी प्रॉपर मिलनी चाहिए और वो एग्जैक्टली आपको यहाँ पर मिल जाती है। और दोस्तों ड्राइंग, डाइनिंग और फर्स्ट गेस्ट बेडरूम के बाद हमारा ठीक यहाँ पर हमारी किचन आती है, जो कि बिल्कुल एक अच्छा खासा साइज़ हमें मिल जाता है। आपकी चौदह फीट की किचन है। चौदह फीट वाकई अपने आप में बहुत शानदार साइज़ होता है। चौदह बाई साढ़े सात एक अच्छा साइज़ और डबल टू साइड किचन रहेगी, जिसमें ड्राई और वेट दोनों तरफ अलग अलग आ गए हैं। इजीली अगर आप ठीक इस तरफ देखेंगे तो आपका चूल्हे के लिए स्पेस रखी गई है। उसके अलावा ऊपर चिमनी की स्पेस रखी है। ऊपर आपके जितने भी कैबिनेट्स रहेंगे सारे के सारे डबल लेमिनेशन रहेंगे, चाहे ऊपर हो या नीचे हो। प्रॉपर आपको स्पेस मिलेगी ताकि आपके जितने भी जार्स हैं वो इजीली यहाँ पर आ सकें। किसी भी तरह से कोई ऐसा ना हो कि प्रॉब्लम आए। सारे सॉफ्ट क्लोजर्स के साथ मिलेंगे। नीचे भी आपके पास जितने भी ड्रॉर्स हैं वो पूरे के पूरे रहेंगे ताकि मैक्सिमम जो सामान है आपका वो अंदर ही रहे, कोई भी चीज़ बाहर ना रहे। प्रॉपर एक टाइल वर्क आपको वहाँ वॉल पे आप मिलेगा। और कलर कुछ ऐसा रखा गया है, आप चाहे तो बदला सकते हैं, लेकिन हमने कुछ इस हिसाब से रखा है कि कई बार होता है कि हम खाना बना रहे होते हैं तो खाने के कई बार छींटे होते हैं वो टाइल्स पे पड़े आते हैं। तो जब अगर टाइल्स हमारी वाइट कलर की होती है तो सामने नज़र आते हैं वो अच्छे नहीं लगते, तो इसलिए कुछ ऐसा रखा है। अगर आपको बाद में साफ़ करना तो कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि उसे टाइम पे करना है। काउंटर आपका बिल्कुल ग्रेनाइट का रहेगा। आप इजीली कुकिंग यहाँ पर करें, चॉपिंग इस तरफ करें और वॉशिंग इस तरफ करें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो प्रॉपर आपको एक अच्छी खासी किचन की जो साइज़ है वो मिल जाता है। उसके बाद फ्रिज के लिए यहाँ पर एक्स्ट्रा स्पेस यहाँ पर छोड़ी गई है।
और स्पेस ऐसी भी है कि अगर आप बड़ा फ्रिज रखेंगे उसके बाद भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी स्पेस आपके लिए बच जाती है। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी किचन जिसे कहते हैं वो एग्जैक्टली वैसी यहाँ पर बनाई गई है। आर ओ चिमनी के पॉइंट्स आपको पूरे मिलेंगे आराम से, एग्जैक्ट जैगवार के पॉइंट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, सारे के सारे टैप्स आपको रोटेशनल में। और उसके बाद हमारे पास एक पीछे डोर आपको मिल जाएगा जहाँ से आप सीधा अपने वॉशिंग एरिया की तरफ पहुँच जाएंगे। और ये खास चीज़ भी है कि आपके घर में आगे या पीछे दोनों तरफ काफ़ी अच्छी स्पेस है। कुछ घर यहाँ पर रेडी भी हैं और कुछ यहाँ पर अंडर कंस्ट्रक्शन भी है, तो दोनों ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। और पीछे बालकनी में आपके पास जो स्पेस रहती है चार फीट की रहती है, उसके अलावा छब्बीस फीट की आपकी लेंथ रहती है। तो एक रनिंग बालकनी है। आप यहाँ पर अपना प्लांटेशन भी अगर कुछ करना चाहते हैं, प्लांटेशन मतलब कि अगर आप पॉट्स यहाँ पर रखते हैं तो वाकई एक अच्छी लुक आती है अपने घर की, चाहे वो फ्रंट हो या बैक हो। ऐसी बालकनी हो तो मज़ा एक अलग ही होता है। तो स्पेस अगर ज़्यादा हो घर के अंदर तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। तो बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं मन के अंदर कि हम ये भी रख सकते हैं, वो भी रख सकते हैं। तो दोस्तों इसके साथ हमारा सेकंड बेडरूम, या फिर मैं इसको मास्टर बेडरूम भी कह सकता हूँ। फ्लोरिंग आपको इस मास्टर बेडरूम के अंदर सारी की सारी वुडन मिलने वाली है, चाहे आप टाइल्स वुडन डिज़ाइन के अंदर ले लें या फिर वुडन ही लें एग्जैक्टली। और एक अच्छा साइज़ हमें यहाँ पर मिल जाता है, पंद्रह फीट का बेडरूम है आपका यहाँ पर। तो लुक्स के साथ स्पेस आपको यहाँ पर पूरी मिलने वाली है। माफ़ी चाहूँगा, चौदह फीट का आपका बेडरूम रहेगा यहाँ पर, चौदह बाई ग्यारह का। तो स्पेस चौदह फीट काफ़ी अच्छी स्पेस बन जाती है आपकी। वहाँ से अगर यहाँ तक देखें, और उसके बाद हमारे पास जो विंडो है वो काफ़ी बड़ी है पूरी की पूरी, जो आप वॉल देख रहे हैं। और बड़ी विंडो रखने का एक मतलब ये होता है कि आपके घर के अंदर जो लाइट है वो पूरी आती रहे और सारा दिन आए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि डे होता है लेकिन फिर भी हमें लाइट्स ऑन करनी पड़ती है, तो वो यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ती अगर हम सारे कर्टन्स हटा देते हैं। तो एक अच्छी स्पेस अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए यहाँ पर बन जाती है। और उसके बाद हमारा वॉशरूम, और वॉशरूम की तरफ आप देखेंगे तो वाकई बेहद शानदार वॉशरूम है यहाँ पर। एक अच्छी खासी लेंथ हमें यहाँ पर वॉशरूम के अंदर मिल जाती है। आपको सेम इसी वॉशरूम के अंदर वार्डरोब्स भी इस तरफ मिल जाएंगी। और वॉशरूम के एरिया के वार्डरोब्स का एरिया छोड़ के अगर मैं इस तरफ देखता हूँ तो अराउंड ये दस फीट की लेंथ आपकी है, दस से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। तो अराउंड पाँच और दस आपके अराउंड अराउंड पंद्रह फुट के आसपास आपकी स्पेस यहाँ पर बन जाती है। तो काफ़ी अच्छा लेंथ में आपको वॉशरूम यहाँ मिल जाता है। अगेन ड्राई और वेट कॉन्सेप्ट के साथ है। वेट कॉन्सेप्ट बिल्कुल लास्ट में यहाँ पर रखा गया ताकि अगर आप आए भी हाथ धोने के लिए या कमोड को यूज़ करने आए तो आपके जो है सारी जगह पैरों के निशान ना पड़े। और प्रॉपर आपको काउंटर के साथ आपको यहाँ पर जो है आ, सिंक आपको यहाँ मिलने वाला है। लुक्स और डिज़ाइन दोनों यहाँ पर परफेक्ट मिलने वाले हैं हमें।
तो दोस्तों थोड़ा सा आगे और बढ़ेंगे। अब ऐसी जगह पर अगर हम घर ले भी लेते हैं, मान लीजिए अगर हम साल या दो साल के बाद आ रहे हैं, एन आर आईज़ हैं या फिर हम कहीं बाहर रह रहे हैं, तो छुट्टियां बिताने का मज़ा जो होता है वाकई बड़ा अच्छा हो जाता है, क्योंकि ये बिल्कुल एयरपोर्ट रोड आपके बिल्कुल पास से निकलती है, चंडीगढ़ बिल्कुल पास में आ जाता है यहाँ से। और अगर आप अपने एयरपोर्ट पे उतरते हैं तो सीधा सिर्फ 16 किलोमीटर्स का डिस्टेंस है यहाँ पर, वो भी बड़ा नॉमिनल सा टाइम लगता है यहाँ पर पहुँचने में। तो एक अच्छी डेस्टिनेशन हमें यहाँ पर मिल जाती है। आपकी हर चीज़ यहाँ से पास में है, हिमाचल बिल्कुल पास में है, चंडीगढ़ में आप ऑलरेडी रह रहे हैं, चंडीगढ़ के आसपास के एरिया बिल्कुल कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है यहाँ पर। तो बहुत सारे बेनिफिट्स हमें मिल जाते हैं जब हम एक ही जगह पर आके रहते हैं। और ठीक यहाँ पर आपका जो है थर्ड बेडरूम, जो कि अगेन हमें चौदह फीट का मिलने वाला है, चौदह बाई ग्यारह का, और एक अच्छा साइज़ हमें मिल जाता है और अच्छी स्पेस हमें अगेन यहाँ पर मिल जाती है। अगेन हमने यहाँ पर बेड जो लगाया बिल्कुल छः फुट साढ़े छः फीट का लगाया, तो उसके बाद भी स्पेस जो है वो चारों तरफ काफ़ी अच्छी मिलेगी आपको, सॉरी तीनों तरफ। ग्यारह फीट आपकी लेंथ रहेगी, तो वहाँ पर हमने दो फीट का तो टेबल ही आगे रख दिया, ये सिर्फ दिखाने के लिए रखा था। तो यूजली अगर हम इस टेबल की जगह आपका पैनल बनाते हैं तो टीवी पैनल आपका इतना जगह नहीं कवर करती है, तो स्पेस यहाँ पर और बढ़ जाती है। सीलिंग पर डिज़ाइन आपको हर बेडरूम के अंदर थोड़ा सा डिफरेंट मिलने वाला और एक अच्छे पैटर्न के अंदर मिलने वाला है। और ठीक इसके साथ आपके जो वॉशरूम रहेगा वो बिल्कुल यहाँ अटैच आपको मिलने वाला है। और वॉशरूम में भी आपको अगेन पैटर्न आपका सेम रहेगा कि आपका ड्राई और वेट कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग रहने वाला है यहाँ पर। और एक अच्छी लुक्स के साथ आपको वॉशरूम जितने भी है तीनों प्रॉपर मिल जाते हैं। तो जिसे कहते हैं हम एक परफेक्ट होम वाली तमन्ना जिसे कहते हैं, वो एग्जैक्टली यहाँ पर तकरीबन तकरीबन पूरा हो, हो जाती है। तो हमारे विला फ्लोर्स यहाँ पर जो कि 233 गज के अंदर, इससे बड़े भी आपको काफ़ी मिल जाएंगे, हर साइजेस यहाँ पर अवेलेबल है। तो अगर आप कुछ देर रुक सकते हैं तो आपको बड़े साइजेस भी मिल जाएंगे, जैसे एक कनाल के विला जो फ्लोर्स होंगे, विला फ्लोर्स, तो वो भी आपको आराम से यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस घर के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कभी कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके आप कुछ भी चेक कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, दोस्तों के शेयर कीजिए। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे घर और आने वाले हैं जो बिल्कुल शानदार है और लोकेशंस या डेस्टिनेशंस बिल्कुल अलग-अलग होने वाली हैं। तो दोस्तों इस वादे के साथ हम फिर मिलेंगे एक नए घर के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें मुझे, आपका दोस्त गुरविंदर। सत श्री अकाल।